Astrology में कुंडली के सिक्स्थ हाउस यानी कुंडली का जो छठा स्थान है उससे बीमारियों या रोग के बारे में पता चलता है। तो और वो बीमारियां क्या होंगी, इसके लिए कुंडली के बारह हाउसेस हैं, तो हर एक हाउस बॉडी के किसी न किसी पार्ट को रिप्रेजेंट करता है और उस हाउस को देखने से पता चलेगा कि बॉडी के उस पर्टिकुलर पार्ट में क्या बीमारी हो सकती है। तो फिलहाल अभी ये सिक्स्थ हाउस से रिलेटेड बीमारियों के बारे में बता रहे हैं। तो सिक्स्थ हाउस में अब इसके पहले हमने आपको अपेंडिसाइटिस, अपेंडिक्स जो होता है बॉडी में, एब्डोमेन में, तो अपेंडिक्स के बारे में आपको बताया कि अपेंडिसाइटिस, उसमें इन्फेक्शन हो जाए तो अपेंडिसाइटिस होता है, उसके बारे में बताया। इसके अलावा सिक्स्थ हाउस और बहुत सारी चीज़ें जैसे फोड़ा फुंसी, कोई घाव हो जाए शरीर में, या कोई अचानक होने वाली घटना, दुर्घटना, एक्सीडेंट हो जाए, या लड़ाई झगड़े में कोई शरीर में कोई चोट लगे, घाव हो जाए, अल्सर हो जाए, या फिर कोई ऑपरेशन हो उसमें जो है वो ब्लड बहे और इस तरह की प्रॉब्लम हो, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये सिक्स्थ हाउस से देखी जाती हैं, राइट। फिलहाल आज जो टॉपिक है वो सिक्स्थ हाउस में फोड़ा फुंसी और घाव। बहुत से लोगों को देखा होगा आपने कि अक्सर वो परेशान रहते हैं कि फोड़ा फुंसी या घाव या अल्सर, इस तरह की प्रॉब्लम उनको रहती है। तो इसके लिए देखते हैं कि आज इस इस टॉपिक पे डिस्कस करते हैं, राइट। तो इन चीज़ों के लिए यानी फोड़ा फुंसी एंड घाव शरीर में हो जाए, अल्सर हो जाए, तो इसका कारक जो होता है मेन प्लेनेट है मंगल, मार्स जो मंगल ग्रह है ये इसके मेन प्लेनेट है। तो इसके लिए हम कुंडली में क्या देखें, कुंडली में कैसे देखें कि ये व्यक्ति जो है इसको फोड़ा फुंसी और इस तरह घाव अल्सर इस तरह की प्रॉब्लम होगी इसको। तो उसके लिए आप देखें, एक तो जन्म लग्न एंड जन्म लग्नेश, जो व्यक्ति का शरीर है और उसकी हेल्थ है, तो जन्म लग्न, जन्म लग्नेश यानी उसका लॉर्ड और इसका कारक ग्रह सूर्य, इसको देखना ज़रूरी है। इसके अलावा ये सिक्स्थ हाउस देखिए, छठा स्थान, तो कुंडली का छठा स्थान, सिक्स्थ स्थान, इसका लॉर्ड यानी षष्ठेश और इसके कारक ग्रह, कारक ग्रह हैं मंगल, बुध एंड शनि, इनको देखिए। और काल पुरुष की जो छठी राशि है, सिक्स्थ राशि यानी कन्या राशि, इसको देखना ज़रूरी है कुंडली में कहाँ है, उसके ऊपर पाप प्रभाव है या शुभ प्रभाव है। और कन्या राशि का जो लॉर्ड है यानी बुध, उसको देखना ज़रूरी है। तो आपको बताया कि मंगल जो है वो मेन कारक है ये फोड़ा फुंसी घाव के। और सूर्य प्लस मंगल अगर हो जाए, सूर्य प्लस मंगल का कहीं कॉम्बिनेशन हो या इन दोनों की दृष्टि हो जाए, तब ऐसे केस में फिर ये और ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, फोड़ा फुंसी एंड घाव या अल्सर वगैरह की, राइट। इसके अलावा शनि को देखना चाहिए, शनि है एंड ये राहु केतु हैं, तो ये पाप ग्रह हैं, तो ये अगर शनि राहु केतु का इन्वॉल्वमेंट है और तो ऐसे केस में ये सीवियरिटी जो है उसकी बढ़ जाती है, ये रोग को और ज़्यादा गंभीर बनाते हैं, उसको जल्दी रिकवरी नहीं होने देते, उसमें उसकी रिकवरी में डिले करते हैं और उसको और सीरियस बनाते हैं, राइट।
तो जो चीज़ें आपको बताई, यानी लग्न, लग्नेश, कारक सूर्य, सिक्स हाउस, सिक्स का लॉर्ड, मंगल, बुध, शनि इसके कारक और सूर्य एंड मंगल, तो ये सब अगर कुंडली में वीक हो, निर्बल हो और पाप प्रभाव में हो, यानी पाप ग्रहों की युति हो, दृष्टि हो, और इसके अलावा ये अगर छः आठ बारह से इनका रिलेशन हो, छः आठ बारह में बैठ जाएं या छः आठ बारह के लॉर्ड्स के साथ में इनका रिलेशन हो, संबंध हो किसी तरह का, तब ऐसे केस में फिर ये व्यक्ति जो है परेशान रहेगा, उसको फोड़ा फुंसी और घाव होगा। ये कब होगा? तब होगा जब ये जो ग्रह इन्वॉल्व हैं उसमें, जब इनकी दशा अंतर्दशा आएगी व्यक्ति के लाइफ में, तब ये, तब इन चीज़ों से वो परेशान रहेगा, यानी उसको आए दिन जो है ये इस तरह की प्रॉब्लम बनी रहेगी, फोड़ा फुंसी और घाव, अल्सर, इस तरह की चीज़ें, राइट। अब इससे रिलेटेड बहुत सारे योग हैं, कुछ योग आपको बताते हैं कि मान लीजिए लग्न है, कुंडली का लग्न है और ये सेकंड स्थान है, सेवेंथ स्थान, देखिए सेकंड स्थान, सेवेंथ स्थान क्या है, मारक स्थान है। तो लग्न, सेकंड, सेवेंथ और इसके अलावा एर्थ स्थान, एर्थ स्थान जो है वो विघ्न बाधाओं का घर है और ये और सीरियस डिसीजेस, गंभीर बीमारियों का घर है। तो ये लग्न है, सेकंड है, सेवेंथ है या एर्थ स्थान में अगर मंगल बैठ जाएं, इनका मंगल बैठना यहाँ अच्छा नहीं है, मंगल अशुभ होके बैठें, योग कारक ना हो, उसके ऊपर सूर्य की दृष्टि हो जाए, तो आपको बताया सूर्य प्लस मंगल ये फोड़ा फुंसी और घाव के कारक हैं। तो लग्न, सेकंड, सेवेंथ या एर्थ में अगर मंगल बैठ जाए यहाँ पे, उसके ऊपर सूर्य की दृष्टि हो जाए, तब ऐसे केस में व्यक्ति जो है वो जब सूर्य मंगल की दशा आएगी, अंतर्दशा आएगी, तब ये फोड़ा फुंसी घाव से उसको प्रॉब्लम होगी। मान लीजिए लग्न है, राइट, कुंडली का लग्न है, सिक्स्थ हाउस है जो रोग का स्थान है, तो लग्न है, सिक्स्थ है, सेवेंथ है, ट्वेल्थ है, ये ये सारे रोग के स्थान है। छः सात बारह मारक स्थान है, छः एंड बारह ये उसकी शरीर की हानि करने वाले या रोग के स्थान है। तो लग्न है छः नंबर, सात नंबर, बारह नंबर में इसमें मंगल बैठ जाए और इसके ऊपर सूर्य की दृष्टि हो जाए, तब भी वही प्रॉब्लम यानी फोड़ा फुंसी घाव होगा, और जब इनकी दशा अंतर्दशा आएगी तभी प्रॉब्लम होगी। मान लीजिए कुंडली का लग्न स्थान है, ये लग्न है, सेवेंथ है, एर्थ है, राइट, लग्न है, सेवेंथ है, एर्थ है, इसमें सूर्य बैठ जाए और इसके ऊपर मंगल की दृष्टि हो जाए, तब भी वही प्रॉब्लम यानी फोड़ा फुंसी और घाव होगा जब ये सूर्य और मंगल की दशा आएगी या अंतर्दशा आएगी, राइट। मान लीजिए लग्न में चंद्रमा बैठ जाए, लग्न में चंद्रमा बैठे, अशुभ होके बैठे, निर्बल हों, मारक हों, और इसके अलावा सेवेंथ स्थान जो मारक स्थान है बिल्कुल ठीक सामने लग्न के, तो इसमें सूर्य प्लस मंगल बैठ जाए, राइट, तो यहाँ पर लग्न में चंद्रमा वीक होके बैठे, निर्बल होके और या मारक होके, अशुभ होके बैठ गए, और इनके ठीक सामने घर में सेवेंथ जो मारक स्थान है यहाँ सूर्य प्लस मंगल बैठ जाएं, तो सूर्य मंगल की डायरेक्ट दृष्टि लग्न पर होगी और व्यक्ति फिर फोड़ा फुंसी और घाव से पीड़ित होगा, यानी जब उसकी दशा अंतर्दशा आएगी सूर्य मंगल चंद्रमा की, तब ये इसको इस तरह की प्रॉब्लम होगी।
मान लीजिए कुंडली का ये लग्न का लॉर्ड है, लग्नेश है, तो लग्नेश एंड मंगल, लग्नेश मंगल के साथ मिलके छः आठ बारह में कहीं बैठ जाएं, ये रोग के स्थान है, तो लग्नेश प्लस मंगल छः आठ बारह में बैठ जाएं। और तो ऐसे केस में आपने कई बार देखा होगा लिम्फ नोड्स होते हैं, उसको लिम्फ नोड्स कहते हैं, जो गांठ बन जाती है, तो वो कई बार वो उसमें इन्फेक्शन होने से बर्स्ट कर जाता है, फट जाता है और उसके अंदर मवाद आता रहता है, मवाद फिर बहता है, तो इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है। यानी लग्नेश मंगल के साथ अगर छः आठ बारह में बैठ जाएं तो जो बॉडी में लिम्फ नोड्स अगर बढ़ गए हैं किसी इन्फेक्शन से, तो वो बर्स्ट करेंगे, फूटेंगे और उसके बाद फिर उससे मवाद निकलेगा और फिर ये इस तरह का घाव पैदा होगा, फिर या अल्सर बनेगा, राइट। मान लीजिए कुंडली का वृश्चिक राशि है, वृश्चिक राशि मतलब आठ नंबर स्कॉर्पियो राशि, स्कॉर्पियो राशि में मंगल बैठ जाए तो स्कॉर्पियो राशि मंगल की दो राशियां हैं, मेष एंड वृश्चिक। तो वृश्चिक में बैठने का मतलब क्या हुआ कि वो स्वग्रही हो गए। तो मंगल वृश्चिक राशि में या स्कॉर्पियो राशि में बैठ के स्वग्रही हो जाएं, लेकिन इसके ऊपर फिर गुरु या शुक्र की दृष्टि नहीं होनी चाहिए। अगर गुरु शुक्र की दृष्टि होगी तब ये प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मंगल स्वग्रही होके वृश्चिक राशि में अगर बैठें लेकिन उसके ऊपर गुरु शुक्र की दृष्टि न हो, तब ऐसे केस में फोड़ा फुंसी एंड घाव वाली प्रॉब्लम होगी, राइट। मान लीजिए कुंडली का सेवेंथ स्थान है, मारक स्थान है, या मंगल के साथ केतु बैठ जाए तो केतु भी बिल्कुल मंगल की ही तरह बिहेव करते हैं। तो मंगल तो ये फोड़ा फुंसी घाव के कारक ही हैं, साथ में केतु बैठ गए तो और बहुत ज़्यादा उसको इन्हेंस कर दिया, यानी उसकी सीवियरिटी को बढ़ा दिया इन्होंने। तो मंगल प्लस केतु अगर यहाँ सेवेंथ में बैठ जाएँ तो ऐसे केस में व्यक्ति बहुत ज़्यादा परेशान रहेगा फोड़ा फुंसी घाव से, जब मंगल एंड केतु की दशा अंतर्दशा आएगी, राइट। मान लीजिए लग्न है कुंडली का, लग्न है या अष्टम स्थान एर्थ स्थान है, लग्न है अष्टम स्थान में सिक्स्थ का लॉर्ड यानी षष्ठेश के साथ में चंद्रमा बैठ जाए। फिर से बताते हैं, देखिए लग्न या अष्टम में सिक्स्थ के लॉर्ड यानी षष्ठेश के साथ चंद्रमा अगर बैठ जाए तो मुंह में छाले होंगे, मुंह में छाला या मुंह में कोई घाव होगा या फेस के ऊपर कोई घाव होगा। क्यों? क्योंकि चंद्रमा जो है वो फेस को रिप्रेजेंट करता है, वो मुंह को रिप्रेजेंट करता है। तो लग्न या अष्टम में अगर षष्ठेश सिक्स के लॉर्ड के साथ में चंद्रमा बैठ जाए तो मुंह में छाले या मुंह में कोई घाव होगा। मान लीजिए लग्न या अष्टम है, लग्न या अष्टम में षष्ठेश के साथ अगर मंगल बैठ जाए, षष्ठेश सिक्स के लॉर्ड के साथ मंगल बैठ गए लग्न या अष्टम में, तो ऐसे केस में व्यक्ति के गले में फिर प्रॉब्लम होगी, उसके गले में अंदर जो है वो छाले होंगे, घाव होगा या वो परेशान रहेगा इसकी वजह से, राइट। लग्न या अष्टम, लग्न या अष्टम में मान लीजिए कि षष्ठे सिक्स का लॉर्ड है जो रोग देने वाला है, तो रोग ये स्थान हुआ सिक्स स्थान, इसका लॉर्ड यानी रोग कारक, रोग को देने वाला हुआ। तो लग्न या अष्टम में षष्ठेश के साथ अगर बुध बैठ जाए, बुध बैठ जाए तो व्यक्ति के चेस्ट के ऊपर, छाती के ऊपर कोई घाव हो जाए या चोट लग जाए या कोई उसमें वहाँ पर फोड़ा फुंसी इस तरह का कोई अल्सर बन जाए, इस तरह की प्रॉब्लम होगी। मान लीजिए लग्न या अष्टम में षष्ठेश के साथ में गुरु बैठ जाए, राइट, लग्न या अष्टम में षष्ठेश सिक्स के लॉर्ड के साथ में गुरु यानी जुपिटर अगर बैठ जाएंगे तो व्यक्ति के नाभि के पास, अम्बिलाइकस के पास जो है कोई चोट लगे, घाव हो जाए या कोई फोड़ा फुंसी या अल्सर बनेगा वहाँ पर, राइट। मान लीजिए लग्न या अष्टम में षष्ठेश के साथ में शुक्र बैठ जाए, तो अगर शुक्र बैठेंगे तो ये आइज़ के कारक हैं, तो आइज़ में ट्रेकोमा होता है, राइट, ट्रेकोमा या उसको रोहा भी कहते हैं, तो ये ट्रेकोमा ऐसा रोग जो है ये आइज़ में होगा। अगर लग्न या अष्टम में षष्ठेश के साथ अगर शुक्र बैठ जाएंगे तो आइज़ में ट्रेकोमा ऐसी बीमारी होगी, राइट। लग्न या अष्टम में, लग्न या अष्टम में षष्ठेश सिक्स्थ के लॉर्ड के साथ शनि बैठ जाए मान लीजिए, तो शनि पैरों को रिप्रेजेंट करते हैं, तो पैरों में कोई घाव होगा, चोट लगेगी, या पैरों में जो है छाले पड़ेंगे या कोई ज़्यादा ऐसा घाव हो जाएगा उसमें, राइट, इस तरह की प्रॉब्लम होगी। मान लीजिए लग्न या अष्टम में षष्ठेश के साथ में राहु या केतु बैठ जाए, राइट, लग्न या अष्टम में षष्ठेश सिक्स के लॉर्ड के साथ में राहु या केतु अगर बैठ जाएंगे तो व्यक्ति के होठों पर जो लिप्स हैं इसमें छाला हो, घाव हो, या शरीर में और जगह कई जगह उसको घाव या इस तरह के ये फोड़ा फुंसी घाव इस तरह की प्रॉब्लम हो सकती है, राइट। मान लीजिए व्यक्ति का ट्वेल्थ स्थान है, ट्वेल्थ स्थान भी रोग रोग का स्थान है, क्योंकि ये शरीर है, शरीर की हानि करने वाला स्थान, तो यानी ट्वेल्थ स्थान अच्छा स्थान नहीं है, ये शरीर का की के स्वास्थ्य को, हेल्थ को ख़राब करता है। तो कुंडली के ट्वेल्थ स्थान में चंद्रमा के साथ में गुरु बैठ जाए, चंद्रमा के साथ में गुरु बैठ गए और छः आठ बारह में बुध बैठ जाए, छः आठ बारह में कहीं बुध बैठ जाए, मरकरी प्लेनेट, तो एनस यानी गुदा, जो एनस है गुदा है, उसमें उसके उसमें या उसके आसपास कोई घाव हो जाए, अल्सर हो जाए या वहाँ पर कोई प्रॉब्लम होगी, राइट। तो इस तरह के योग जो है बताए गए हैं। तो इसको हमने आपको बताया कि ये सिक्स्थ हाउस से देखते हैं कि ये फोड़ा फुंसी घाव, इसमें मेन जो है वो सूर्य एंड मंगल है, तो सूर्य मंगल का कॉम्बिनेशन या मंगल अकेले ही जो है ये इसके कारक हैं फोड़ा फुंसी घाव के। और जब ये अगर कुंडली में वीक होंगे, पाप प्रभाव में होंगे, पाप ग्रहों की युति दृष्टि हो जाए, छः आठ बारह से रिलेटेड हो या छः आठ बारह के लॉर्ड्स के साथ में इनका संबंध हो, तो जब इनकी दशा अंतर्दशा आएगी तब इस तरह की व्यक्ति को प्रॉब्लम होगी, फोड़ा फुंसी घाव है, अल्सर है, चोट है, छाले हैं, इस तरह की प्रॉब्लम होगी। इसको आप ध्यान से देखिए और स्टडी करिए। Thank you.